साथियों, स्वागत है आपका self study classes Vishwamit Jain YouTube channel में। सो साथियों, स्टार्ट हो चुका है आज का इस सेशन। एक बार वीडियो को लाइक कर देना और अपने मित्रों तक शेयर जरूर कर देना, ठीक है। आपके लिए 2020 टेस्ट सीरीज रखी है दोस्तों, और ये टेस्ट सीरीज बिल्कुल फ्री है, सभी के लिए फ्री है, यानी कि सभी लोग इस टेस्ट सीरीज से जुड़ सकते हैं, इस टेस्ट सीरीज में भाग ले सकते हैं, है ना। करना क्या है आपको, सेल्फ स्टडी क्लासेस ऐप को डाउनलोड करना है और ये ट्वेंटी ट्वेंटी टेस्ट सीरीज सप्ताह में दो दिन होती है, गुरुवार और रविवार को, ठीक है। तो आप दे सकते हैं दोस्तों, इस टेस्ट सीरीज से जुड़ सकते हैं। जिनको भी, जिन भी साथियों को दोस्तों निचोड़ क्लास में जुड़ना है वो निचोड़ क्लास में एडमिशन लेकर के जुड़ सकते हैं। यानी कि हिंदी साहित्य में क्या स्पेशल है, TGT PGT के लिए क्या स्पेशल है, इस निचोड़ क्लास में दोस्तों आपके लिए बताया जाता है। इस निचोड़ क्लास में इंपॉर्टेंट चीजें आपको बताई जाती हैं, ठीक है। तो जुड़ जाइए, आज ही एडमिशन ले लीजिए और दोस्तों अध्ययन करने को लग जाइए, है ना। और अभी भी बड़ा ऑफर है आपके लिए, है ना। चतुर्थ बैच स्टार्ट हुआ है दोस्तों, दो दिन हो गए हैं और चतुर्थ बैच में आप एडमिशन लेकर के अध्ययन शुरुआत से भी कर सकते हैं। और बड़ा ऑफर है, कैसा बड़ा ऑफर है, एक हजार निन्यानवे में इस कोर्स में आप एडमिशन ले सकते हैं, ठीक है। TGT PGT के मॉडल पेपर 450 में आपके लिए उपलब्ध हैं। 3000 क्वेश्चन की टेस्ट सीरीज दोस्तों हिंदी साहित्य की वो आपको 400 में उपलब्ध है। तो जिस भी साथियों को एडमिशन लेना है आज ही self study classes app download कर लें। और आज का जो अध्ययन है उसको हम स्टार्ट करते हैं यहां से। भूषण दो राजाओं के दरबारी कवि थे, इनमें से पहले शिवाजी थे तो दूसरे कौन थे, आपको यहां पर चयन करना। यहां तक अपन ने पढ़ लिया था, आपको सभी को बताना है। भूषण दो राजाओं के दरबारी कवि थे, इनमें से पहले शिवाजी थे तो दूसरे कौन थे, ये आपका उत्तर क्या हो जाओ हो जाएगा आपको बताना है। सभी लोग बताएंगे उत्तर क्या हो जाएगा। उत्तर हो जाएगा शिवाजी दूसरे थे, ये पहले शिवाजी थे तो दूसरे कौन थे, छत्रसाल, ठीक है, वेरी गुड। तीन नंबर आपका बिल्कुल सही है, राइट आंसर है। रामानंद ने किस पुस्तक में अपनी पूरी गुरु परंपरा का उल्लेख किया है? बात करें रामानंद की तो रामानंद के लिए सभी अच्छे से जानते हैं दोस्तों, है ना। जो रामानंद थे, भक्ति द्रविड़ उपजी लाए रामानंद, है ना। उत्तर भारत में रामानंद ने दोस्तों भक्ति का प्रचार प्रसार किया और आपको पता है कि रामानंद के कितने शिष्य थे, बारह शिष्य थे, बारह शिष्य, बारह शिष्यों में दोस्तों एक कबीर भी थे, कबीर भी थे। कबीर निर्गुण शाखा से संबंधित थे तो दोस्तों रामानंद ये सगुण शाखा से संबंधित थे, ये आपको याद रखना है। रामानंद ने किस पुस्तक में अपनी पूरी गुरु परंपरा का उल्लेख किया, इसका आंसर आपको बताना है। सभी लोग बताएंगे, वीडियो को एक बार लाइक कर दें। आनंद भाष्य में दोस्तों या फिर या फिर पंच स्तवी में, सहस्त्र गीति या फिर रामार्चन पद्धति में। तो राइट आंसर आ गया सभी लोगों का कि रामानंद ने दोस्तों रामार्चन पद्धति यानी कि चार नंबर रामार्चन पद्धति में दोस्तों पूरी गुरु परंपरा का उल्लेख किया है और चार नंबर जो है वो बिल्कुल सही हो जाएगा, चार आपका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, राम रक्षा स्रोत रचना के लेखक कौन है? राम रक्षा स्रोत रचना के लेखक कौन है? केशवदास, नाभादास, ईश्वरदास या फिर रामानंद। राम रक्षा स्रोत, राम रक्षा स्रोत रचना के लेखक कौन माने जाते हैं? इसका उत्तर आपको बताना है। केशवदास माने जाते हैं, नाभादास माने जाते हैं, ईश्वरदास माने जाते हैं या फिर रामानंद माने जाते हैं। ये सभी लोग बताएंगे और उत्तर आपका क्या हो जाएगा। राम रक्षा स्रोत रचना ये किसकी है? ये क्वेश्चन तो कई बार आया है, पूछा भी जाता है। सीधा उत्तर आपका जाएगा रामानंद दोस्तों, है ना। राम रक्षा स्रोत के रचनाकार कौन है? रामानंद माने जाते हैं। और आपको पता है दोस्तों रामावत संप्रदाय है ना के प्रवर्तक भी है रामानंद, ये भी आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन बताना है आपको, रामचरितमानस के ज्ञान दीपक प्रसंग किस कारण, किस कांड में दोस्तों वर्णित हैं? रामचरितमानस के ज्ञान दीपक प्रसंग किस कांड में वर्णित हैं, ये आपको बताना है। उत्तरकांड में है, अयोध्या कांड में है, बाल कांड में है या फिर अरण्य कांड में है, आपको चयन करना है। बताइए, रामचरितमानस के ज्ञान दीपक प्रसंग है ना, ज्ञान दीपक प्रसंग किस कांड में वर्णित हैं? एक और क्वेश्चन आपसे पूछा गया 224 का, और आपका सही उत्तर बताइए। उत्तरकांड में है क्या? बिल्कुल राइट आंसर, बोले सर उत्तरकांड में है। एक नंबर आपका बिल्कुल सही है, ये नंबर आपका सही है। रामचरितमानस के ज्ञान दीपक प्रसंग किस कांड में दोस्तों वर्णित हैं? तो ये नंबर आपका राइट आंसर हो जाता है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे। तुलसीदास द्वारा शारीरिक पीड़ा से मुक्ति हेतु लिखा गया ग्रंथ कौन सा है? बहुत बढ़िया, शारीरिक पीड़ा से मुक्ति हेतु लिखा गया जो ग्रंथ है वो ग्रंथ कौन सा है? इतना अच्छा क्वेश्चन आपसे पूछा गया, लाइक जरूर करना, वीडियो को शेयर भी करते रहना है दोस्तों आपको। तुलसीदास द्वारा शारीरिक पीड़ा से मुक्ति हेतु लिखा गया ग्रंथ कौन सा है? रामलला नहचू, बरबे रामायण, हनुमान बाहुक या फिर विनय पत्रिका। तुलसीदास द्वारा शारीरिक पीड़ा से मुक्ति हेतु लिखा गया ग्रंथ कौन सा है? और देखते हैं सभी लोगों ने बताया कि सर शारीरिक पीड़ा, शारीरिक पीड़ा से मुक्ति हेतु जो लिखा गया ग्रंथ है वो लिखा गया ग्रंथ है हनुमान बाहुक। कौन सा है? हनुमान बाहुक, यानी कि आपका आंसर तीन नंबर सही हो जाएगा।
तीसरा आपका राइट आंसर हो जाएगा। दोस्तों आपसे पूछा जाता है कि कली काल की मुक्ति से हित, मुक्ति के लिए कौन सा ग्रंथ लिखा था तुलसीदास ने? ये क्वेश्चन का आंसर भी आपको बताना है। कली काल की मुक्ति हेतु कौन सा ग्रंथ लिखा था तुलसीदास ने? ये क्वेश्चन भी आपको बताना है। दोनों क्वेश्चन आपसे पूछे जाते हैं हमेशा। ज्ञानाश्रय निर्गुण काव्य का दार्शनिक आधार क्या है? बहुत बढ़िया, सभी लोग बताएंगे। लाइक जरूर कर देना एक बार। और सभी साथी, जितने भी साथी हैं दोस्तों, कोर्स में एडमिशन लेकर के आप अध्ययन करें, मजा आएगा। एक महीने में भी आपका बहुत अच्छा अध्ययन हो जाएगा। जिन भी साथियों ने अध्ययन नहीं किया है वो आज ही सेल्फ स्टडी क्लासेस ऐप डाउनलोड कर लें और अध्ययन में लग जाएं। बहुत अच्छा अध्ययन आपका, अगर TGT PGT वाले हो तब भी आपका अध्ययन अच्छा ही होगा, है ना। और ज्ञानाश्रय निर्गुण काव्य का दार्शनिक आधार क्या है, ये अगर आपसे पूछा गया तब आपका उत्तर हो जाएगा अद्वैतवाद। क्या है? अद्वैतवाद, यानी कि आपका जो चार नंबर है वो बिल्कुल सही हो जाएगा। ज्ञानाश्रय निर्गुण काव्य का दार्शनिक आधार है दोस्तों कौन सा? अद्वैतवाद है। चार आपका right answer, very good. D number आपका सही आंसर। कुतुबन की रचना कौन सी है? कुतुबन की रचना कौन सी है? मृगावती, चंदायन, सत्यवती कथा या फिर पद्मावत। कुतुबन की रचना कौन सी है? आपको चयन करना है। क्वेश्चन ये पूछा जाता है दोस्तों, कौन सी मानी जाती है कुतुबन की रचना? और आपको पता है रामचंद्र शुक्ल ने, रामचंद्र शुक्ल ने सूफी, सूफी काव्यधारा की प्रथम रचना किससे माना है? तब आपका उत्तर भी दोस्तों वही होगा जो आपने उत्तर बताया है। सत्ताईस टू टू सेवन का आंसर बताना है। कुतुबन की रचना कौन सी है? आंसर चला जाएगा मृगावती। रामचंद्र शुक्ल ने सूफी काव्यधारा की प्रथम रचना कौन सी मानी है? आंसर चला जाएगा मृगावती, है ना। तो एक नंबर आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। पद्मावत किस भाषा में लिखा गया? पद्मावत किस भाषा में लिखा गया, ऐसा क्वेश्चन आपसे पूछा गया है, तो जल्दी से आपको बताना है। ब्रज, मैथिली, अवधी या फिर अपभ्रंश, किस भाषा में लिखा गया है? सभी को आंसर बताना है। अपने मित्रों तक शेयर लाइक जरूर किया करें, इतना तो आप लोग कर ही सकते हैं साथियों, है ना। और जिन भी साथियों ने दोस्तों self study classes app download नहीं किया है वो कर लें। और जिन भी साथियों को सेल्फ स्टडी क्लासेस ऐप अच्छा लगा है तो प्ले स्टोर में जाकर के सेल्फ स्टडी क्लासेस ऐप को रेटिंग दे सकते हैं, है ना। कैसा लगा आपको ऐप, किस प्रकार से आपको दोस्तों, है ना, फ्री में ट्वेंटी ट्वेंटी टेस्ट सीरीज होती है और भी बहुत सारी चीजें आपके लिए, वीडियो भी हैं, नोट्स भी है, है ना। तो पद्मावत किस भाषा में लिखा गया है? तब आपका उत्तर होता है अवधी। अवधी, और अवधी किस किस भाषा से, किस दोस्तों उससे उत्पन्न हुई है उपभाषा से, तो आपको याद रख लेना ये दोस्तों पूर्वी हिंदी की बोली मानी जाती है, तो आपको याद रखना। अब छत्तीसगढ़ी, अवधी बघेली और छत्तीसगढ़ी पूर्वी हिंदी की दोस्तों ये बोलियां मानी जाती हैं। नेक्स्ट, रस रतन के रचयिता कौन है? प्रश्न क्रमांक 229, 229 का उत्तर बताना है। सभी लोग वीडियो को लाइक जरूर करना मित्रों, और अपने मित्रों तक शेयर जरूर कर देना एक बार। और इतना अच्छा अध्ययन अपना चल रहा है, इतना अच्छा चल रहा है कि दोस्तों इसी प्रकार से हम अध्ययन करते रहे तो निरंतर आपका अध्ययन बहुत अच्छे से होता जाएगा। अब आपको बताना है रस रतन के रचयिता कौन माने जाते हैं? जान कवि, पोहकर, शेख नबी या फिर शेख निसार। आपको बताना है, सभी लोग बताएंगे रस रतन के रचयिता कौन है। प्ले स्टोर पे दोस्तों 500 रिव्यू, 500 रिव्यू का मैंने लक्ष्य रखा है। सभी लोग इस महीने में 500 रिव्यू करेंगे। हमारे जितने भी साथी हैं, आपके कमेंट 500 आनी चाहिए प्ले स्टोर में सेल्फ स्टडी क्लासेस ऐप के लिए। आपको कैसा लगा, आपको अनुभव आपको बताना है उसमें, ठीक है। रस रत्न के रचयिता कौन है? तब आपका उत्तर होता है पोहकर। कौन है? पोहकर कवि है। टू नंबर आपका बिल्कुल सही हो जाएगा, ठीक है। टू राइट आंसर हो जाएगा, बी नंबर बिल्कुल सही हो जाएगा। यहां पर जाते हैं, हिंदी शब्द सागर संपादित ग्रंथ है हिंदी शब्द सागर। दोस्तों बहुत अपन ने पढ़ा है, बहुत पढ़ा है कि सर हिंदी शब्द सागर की भूमिका में, भूमिका में हिंदी साहित्य का विकास, हिंदी साहित्य का विकास है ना, शीर्षक से दोस्तों हिंदी साहित्य का जो रामचंद्र शुक्ल जी का ग्रंथ था हिंदी साहित्य का विकास है ना, कब? उन्नीस सौ उनतीस में हिंदी साहित्य का विकास शीर्षक से प्रकाशित हुआ था। और किसकी भूमिका में हुआ था? तो हिंदी शब्द सागर की भूमिका में हुआ था। तो हिंदी शब्द सागर संपादित ग्रंथ किसका है? वो ग्रंथ है दोस्तों रामचंद्र शुक्ल का, है ना। यानी कि ये नंबर आपका बिल्कुल सही हो जाएगा, ये नंबर आपका राइट आंसर हो जाएगा। हिंदी साहित्य का आधा इतिहास निम्न में से किसके द्वारा लिखा गया? हिंदी साहित्य का आधा इतिहास किसके द्वारा लिखा गया? डॉक्टर इंद्रनाथ के द्वारा, डॉक्टर सुमन राजे के द्वारा, हजारी प्रसाद द्विवेदी के द्वारा या फिर डॉक्टर नगेंद्र के द्वारा। जल्दी से बताएं, हिंदी साहित्य का आधा इतिहास निम्न में से किसके द्वारा लिखा गया? आंसर आपको चयन करना है, सभी लोग उत्तर बताएंगे। हिंदी साहित्य का आधा इतिहास किसके द्वारा लिखा गया? उत्तर आपको चयन करना है और उत्तर आपका हो जाएगा दोस्तों आधा इतिहास पूछा गया। राइट आंसर क्या होगा? वीडियो को लाइक करना है और डॉक्टर सुमन राजे, डॉक्टर सुमन राजे यानी कि टू नंबर आपका बिल्कुल सही। हिंदी साहित्य का आधा इतिहास लिखा है सुमन राजे ने, टू नंबर आपका राइट आंसर हो जाएगा। वेरी गुड, बहुत बढ़िया आंसर। अगला क्वेश्चन, किस कवि को अभिनव जयदेव के नाम से जाना जाता है? इतना अच्छा क्वेश्चन आपसे पूछा गया, उस कवि का नाम बताना है जिस कवि को अभिनव जयदेव के नाम से जाना जाता है, वो कवि कौन है? विद्यापति हैं, भवभूति हैं, नरसिंह मेहता है, या फिर दोस्तों नरसिंह नहीं नरेश मेहता है, या फिर दोस्तों रविदास हैं। इनमें से आपको बताना अभिनव जयदेव किससे कहा जाता है। बताइए, चार विकल्प हैं, किसे कहा जाता अभिनव जयदेव? ये उपाधि किसी दी गई थी प्रश्न क्रमांक 232 में, और आपने पढ़ा है कि सर अभिनव जयदेव ये जो उपाधि दी गई वो दी गई किसको? विद्यापति को। विद्यापति, विद्यापति दोस्तों इनकी रचना है अवहट्ट, ये अवहट्ट में है दोस्तों कीर्तिलता और कीर्ति पताका, ठीक है। फिर उसके बाद अगर विद्यापति की बात करें तो दोस्तों इनकी एक रचना है पदावली, और पदावली कौन सी में है? मैथिली में है। मैथिली, मैथिली याद रख लेना, पदावली मैथिली में है। अगला क्वेश्चन है, कौन शिलांकित कृति है? कौन सी शिलांकित कृति है? पाहुड़ दोहा, राउल बेल, प्राकृत पैंगलम या फिर वर्ण रत्नाकर। कौन शिलांकित कृति मानी जाती है? इसका उत्तर आपको चयन करना है। पाहुड़ दोहा मानी जाती क्या, राउल बेल, प्राकृत पैंगलम या फिर वर्ण रत्नाकर। शिलांकित कृति कौन सी है? शिलांकित कृति कौन सी है? उत्तर बताएंगे सभी लोग, और सीधा सीधा उत्तर आपका क्या हो जाएगा? शिलांकित कृति कौन सी है? और सभी लोगों ने बताया कि सर शिलांकित कृति की बात करोगे तो राहुल बेल है, और राहुल बेल शिलांकित कृति है दोस्तों। मालवा, मालवा की एक शिला पर दोस्तों ये अंकित कृति मानी जाती है, है ना। और इसके रचनाकार कौन है ये भी आपको पता होनी चाहिए। तब आपका उत्तर क्या हो जाएगा दोस्तों? राहुल बेल, राहुल बेल रोड़ा कवि, रोड़ा कवि की रचना है दोस्तों राहुल बेल, है ना, जो कि सभी लोगों को पता है। किस कवि को अपभ्रंश का वाल्मीकि कहा जाता है? बहुत बढ़िया आंसर। अपभ्रंश का वाल्मीकि किससे कहा जाता है? इस प्रश्न का उत्तर आपको बताना है, जल्दी से बताएंगे। और सेल्फ स्टडी क्लासेस ऐप को जरूर डाउनलोड कर ले सभी लोग। दोस्तों आप TGT / PGT वाले हमारे साथी हैं, तो TGT / PGT वाले के लिए स्पेशल निचोड़ क्लासें चल रही हैं, शुरुआत से अध्ययन चल रहा है, टॉपिक वाइज टेस्ट भी बहुत सारे उपलब्ध हैं, ट्रिकी वीडियो भी हैं। आप दोस्तों बहुत अच्छी तैयारी कर सकते हैं। और जितने भी हमारे साथी हैं जो लेना चाहते हैं, नीचे नंबर चल रहा है, नंबर से भी संपर्क कर सकते हैं। अब आपको बताना है कि अपभ्रंश का वाल्मीकि किससे कहा जाता है, और बिल्कुल सही आंसर है, बोले सर अपभ्रंश का वाल्मीकि कहा जाता है स्वयंभू को। हिंदी के दोस्तों महाकवि हैं, प्रथम महाकवि हैं, है ना। और एक क्वेश्चन और आपको बताना है कि स्वयंभू को हिंदी का प्रथम कवि किसने माना है? स्वयंभू को हिंदी का प्रथम कवि किसने माना है? ये उत्तर भी आपको लिखना है। तब तक कबीरदास की मृत्यु बताना है कहां पर हुई थी? कबीरदास की मृत्यु कहां पर हुई थी? कबीरदास की मृत्यु कहां पर हुई थी? काशी, मगहर, बनारस, इलाहाबाद, कहां पर हुई थी? लाइक जरूर करेंगे सभी लोग। कबीरदास की मृत्यु कहां पर हुई थी बताएं।
आपको चयन करना है और कबीरदास की मृत्यु बताना है कहां पर हुई थी, सभी लोग बताएंगे। और बहुत बढ़िया आंसर आया है सभी लोगों का, सभी लोगों का आया है दोस्तों कि कबीरदास की जो मृत्यु हुई थी वो हुई थी बोले सर मगहर में। कहां पर हुई थी? मगहर, यानी कि बी नंबर। स्वयंभू को, स्वयंभू को आपको पता है, स्वयंभू को हिंदी का प्रथम कवि माना है दोस्तों किसने? किसने माना? राम कुमार वर्मा। राम कुमार वर्मा ने, जिन्होंने दोस्तों हिंदी साहित्य के प्रथम काल को संधि काल नाम दिया था। 750, संवत 750 से लेकर के 1000 के काल को इन्होंने संधि काल नाम दिया था, है ना। और दोस्तों इन्होंने 1000 के बाद के काल को चारण काल नाम दिया था, है ना। और कबीरदास की मृत्यु हुई थी कहां पर? मगहर में हुई थी। इसको याद करना। संत काव्य नाम किसने दिया? संत काव्य नाम किसने दिया? ये क्वेश्चन तो अपन ने आज ही पढ़ा था। संत काव्य जो नाम दिया है वो किसने दिया है? और ज्ञानाश्रयी, ज्ञानाश्रयी जो नाम दिया है वो किसने दिया है, ये भी आपको बताना है दोस्तों। सभी लोग बताएंगे, है ना। और यहां पर सीधा सीधा उत्तर आपका क्या हो जाएगा? सेल्फ स्टडी क्लासेस ऐप अभी डाउनलोड करें आप लोग, है ना, अभी डाउनलोड कर लें और उसमें आप लोग रिव्यू भी दे सकते हैं किस प्रकार से सेल्फ स्टडी क्लासेस आपकी पढ़ाई में, self study classes YouTube channel आपकी पढ़ाई में मदद कर रहा है दोस्तों। और जल्दी से बताइए कि संत काव्य नाम किसने दिया? किसने दिया? रामचंद्र शुक्ल ने, राहुल सांकृत्यायन ने, है ना, राम कुमार वर्मा या फिर हजारी प्रसाद द्विवेदी ने। क्या हो जाएगा सही उत्तर? बोले सर राम कुमार वर्मा, टिक लगा दो। मैंने टिक लगा दिया, उत्तर आपका सही हो गया। राम कुमार वर्मा ने संत काव्य नाम दिया था दोस्तों। यहां पर सी नंबर आपका सही। कबीर किस शासक के समकालीन थे? अच्छा क्वेश्चन है, पूछा भी जाता है, हमेशा पूछा जाता है कबीर किस शासक के समकालीन माने जाते हैं दोस्तों? हुमायूं, अकबर, सिकंदर लोदी या फिर बहादुर शाह जफर। कबीर किस शासक के समकालीन थे? बताएं सभी लोग। उत्तर आपका सीधा सीधा जाएगा कि जो कबीर हैं, कबीर किस शासक के समकालीन थे? तो हुमायूं के तो नहीं थे, अकबर के तो नहीं थे, किसके समकालीन थे? सिकंदर लोदी। सिकंदर लोदी। कई बार एक क्वेश्चन पूछा गया कि कबीर किस शासक के समकालीन थे, तब आपका सीधा उत्तर जाता है सिकंदर लोदी। क्या जाता है? सिकंदर लोदी। तीन नंबर आपका राइट आंसर है। कबीर के गुरु का नाम क्या था दोस्तों? बहुत बढ़िया, कबीर के गुरु का नाम क्या था? निर्गुण काव्य धारा से संबंधित थे कबीरदास, है ना। लिखा था पोथी पढ़ पढ़ जगमुआ और पंडित भयानक कोई, ढाई अक्षर प्रेम के पढ़े सो पंडित। कबीरदास की पंक्ति है ना। तो कबीर के गुरु का नाम आपको चयन करना है और बहुत बढ़िया आंसर मैंने कई बार आपको बताया है कि सर रामानंद के बारह शिष्य थे। कितने शिष्य थे? अब बारह का आंकड़ा देखो, मैं बारह का आंकड़ा बता रहा हूं आपको। रामानंद के शिष्य कितने थे? बारह। तुलसीदास की दो प्रमाणिक रचनाएं कितनी थी?
बारह थी। आलवार भक्तों की संख्या कितनी थी? बारह थी। साकेत में सर्ग कितने थे दोस्तों? बारह थे। रामविलास शर्मा का जन्म कब हुआ? 1912 में हुआ। बोले सर बारह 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 बार आ रहा है और ये बारह बार का बार बार का चक्कर है। और बिल्कुल कबीर के गुरु का नाम जो गुरु नाम था वो था दोस्तों रामानंद, और डी नंबर आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। इनको याद करते रहना है। नंददास की किस रचना का संबंध नायक नायिका भेद से है? टू थ्री नाइन, जल्दी से बताइए, वीडियो को लाइक करना है जल्दी से। उत्तर आपका क्या हो जाएगा? नंददास की किस रचना का संबंध नायक नायिका भेद से माना जाता है? रास पंचाध्यायी का, रसमंजरी, श्याम सगाई या फिर भंवर गीत का। लाइक जरूर करना, सब्सक्राइब कर लेना सभी साथी और शेयर कर देना अपने मित्रों तक, ठीक है। और सेल्फ स्टडी क्लासेस ऐप को जरूर डाउनलोड करना है आपको और जुड़ जाना है, है ना। नंददास की किस रचना का संबंध नायक नायिका भेद से है? किस रचना का संबंध नायक नायिका भेद से है? इसका उत्तर आपको बताना है। नायक नायिका भेद से किसका संबंध है? उत्तर चला जाएगा रसमंजरी। किसका है दोस्तों? रसमंजरी। नंददास की किस रचना का संबंध नायक नायिका भेद से है? रसमंजरी का आपका बिल्कुल सही हो जाएगा, ठीक है। टू नंबर आपका बिल्कुल सही हो जाएगा दोस्तों। रीतिकाल का वह कौन सा कवि है जो अपनी एकमात्र कृति से हिंदी साहित्य में अमर हो गया? हिंदी साहित्य में अमर हो गया। एक और कोर्स लॉन्च होने वाला है दोस्तों, वो कोर्स लॉन्च होने वाला है पांच हजार में आपको तीन साल, तीन साल हिंदी साहित्य का अध्ययन, है ना। तीन वर्ष तक दोस्तों आप हिंदी साहित्य का अध्ययन कर सकते हैं पांच हजार में, रेगुलर अध्ययन कर सकते हैं, पेड क्लास में अध्ययन कर सकते हैं। एक ऑफर और जल्दी से आने वाला है, तो जिनको भी दोस्तों बनाना है, जिनको भी तैयारी करना है और रेगुलर तैयारी करना है, वो इस कोर्स में एडमिशन ले सकते हैं। रीतिकाल का वह कौन सा कवि है जो अपनी मात्र एक कृति से हिंदी साहित्य में अमर हो गया? तो वो था दोस्तों कौन? बिहारी। बिहारी सतसई आपको पता है, इन्होंने ग्रंथ लिखा। बिहारी सतसई का काव्य रूप क्या है? तो उत्तर हो जाता है मुक्तक। मुक्तक काव्य रूप है। बिहारी सतसई में कितने दोहे हैं? सात सौ तेरह, सात सौ उन्नीस भी आपको कहीं कहीं मिल जाते हैं, है ना। और बिहारी जी रीति सिद्ध काव्य धारा के कवि थे, इसको भी याद करना है। भिखारी दास ने काव्य निर्णय में किसका विवेचन किया? काव्य निर्णय, है ना, काव्य निर्णय आपसे पूछा जाता है। काव्य निर्णय के रचनाकार कौन है? बोले सर भिखारी दास। और भिखारी दास ने काव्य निर्णय में किसका विवेचन किया है? इसका आंसर आपको चयन करना है, उत्तर बताना है आपको। सही उत्तर क्या हो जाएगा? काव्य निर्णय में किसका विवेचन किया? सर्वांग विवेचन, छंद विवेचन, अलंकार विवेचन या फिर काव्य भेद। काव्य निर्णय में किसका विवेचन किया है, ये सभी लोग बताएंगे।
उत्तर आपका क्या हो जाएगा? सभी लोगों को बताना है। भिखारी दास ने काव्य निर्णय में किसका विवेचन किया है? राइट आंसर है सर्वांग विवेचन। सर्वांग विवेचन यानी कि आपका जो एक नंबर है वो बिल्कुल सही हो जाएगा, ये नंबर आपका राइट आंसर हो जाएगा। उद्धव शतक में छंद हैं दोस्तों, तो कितने छंद हैं? 116, 120, 130, 135। उद्धव शतक में कितने छंद हैं? उद्धव शतक में कितने छंद हैं ये आपको बताना है। उत्तर क्या हो जाएगा? उद्धव शतक, उद्धव शतक में जल्दी से बताइए उद्धव शतक के रचनाकार कौन है, ये भी आप लोग बता दीजिए। और उद्धव शतक में 116 छंद हैं दोस्तों, कितने छंद हैं? 116 छंद हैं। आपको एक क्वेश्चन और दिया जाता है कि उद्धव शतक के रचनाकार कौन है, जल्दी से आपको बताना है। यहां पर आ जाते हैं, किसने 1873 ईस्वी में हरिश्चंद्र मैगजीन की स्थापना की? हरिश्चंद्र मैगजीन की स्थापना किसने की 1873 में? बताइए सभी लोग। 1873 में हरिश्चंद्र मैगजीन की स्थापना किसने की? आपको कमेंट में लिखना है, वीडियो को एक बार लाइक जरूर करना है। किसने 1873 ईस्वी में हरिश्चंद्र मैगजीन की स्थापना की? उत्तर सीधा जाएगा भारतेंदु ने, यानी कि आपका 2 नंबर बिल्कुल सही है। भारतेंदु जी ने हरिश्चंद्र मैगजीन की दोस्तों स्थापना की, कब की? 1873 में। ठीक है, वेरी गुड, 1873 राइट आंसर। समरसता, समरसता मूलक आनंदवाद की पृष्ठभूमि में लिखी गई जयशंकर प्रसाद की कृति कौन सी है? समरसता मूलक आनंदवाद की पृष्ठभूमि में लिखी गई जयशंकर प्रसाद की कृति कौन सी है? झरना है, चित्राधार है, कामायनी है या फिर आंसू है? बताइए कौन सी वो रचना है। और self study classes app download कर लें, ऐसी बहुत सारी चीजें आने वाली हैं दोस्तों आपके लिए। हिंदी साहित्य का आप आज दोस्तों आप तैयारी कर रहे हैं और कल भी करेंगे। हिंदी साहित्य को जारी रखिए, है ना। और उत्तर आपका हो जाएगा यहां पर सीधा सीधा उत्तर आपको बताना है। समरसता मूलक ये उत्तर आपसे पूछा गया दोस्तों, तो यहां पर आपको उत्तर हो जाएगा कौन सा है? कामायनी। कामायनी यानी 3 नंबर आपका रहा। ये समरसता मूलक आनंदवाद की पृष्ठभूमि में लिखी गई जयशंकर प्रसाद की रचना है। और एक और क्वेश्चन है, कौन सी काव्य कृति महादेवी वर्मा की है? महादेवी वर्मा की काव्य कृति कौन सी मानी जाती है? निशीथ, सांदगीत, गीत गुंज या फिर स्वर्ण धूली। महादेवी वर्मा की रचना कौन सी है? महादेवी वर्मा की रचना कौन सी मानी जाती है? वीडियो को लाइक करना है, शेयर करना है दोस्तों, सब्सक्राइब जरूर कर देना है। और इसी प्रकार से 9 बजे एक क्लास होती है आप लोगों की, और महादेवी वर्मा की रचना पूछी गई है। तो बोले सर सबसे पहले तो इनका जन्म बता दो, 1907 बता दिया है ना। इनमें स्पेशल क्या है? बोले सर यामा बता दो, यामा के लिए इन्हें ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला उन्नीस में। फिर महादेवी वर्मा की कृति पूछा गया तो सांध गीत, बोले संध्या को हम गीत गाते हैं किसके? महादेवी के। तो सांध गीत इनकी रचना है। टू नंबर आपका बिल्कुल सही है। वीडियो को लाइक शेयर करना है। ठंडा लोहा कविता संग्रह की रचनाकार कौन है? ठंडा लोहा है ना, लोहा भी ठंडा पड़ जाता है। कहां पर आके, कहां पर आके जल्दी बताओ। धर्मवीर भारती, धर्मवीर भारती, भारत भूषण अग्रवाल, गिरजा कुमार माथुर या सर्वेश्वर दयाल सक्सेना। ठंडा लोहा कविता संग्रह के रचनाकार कौन माने जाते हैं? ठंडा लोहा कविता संग्रह के रचनाकार कौन माने जाते हैं? इसका उत्तर आपको बताना है। सभी लोग बताएंगे। एक अच्छा क्वेश्चन है दोस्तों, ठंडा लोहा कविता संग्रह के रचनाकार, और उत्तर सीधा जाता है धर्मवीर भारती। धर्मवीर भारती है ना, लोहा भी ठंडा पड़ जाता है धर्म की शरण में जब आता है। एक नंबर बिल्कुल सही आंसर। भारतेंदुकालीन किस उपन्यास से आधुनिकता की शुरुआत मानी जाती है? बहुत बढ़िया आंसर। बताइए प्रश्न क्रमांक दो सौ सैंतालीस का आंसर। लाइक जरूर करते रहना, लाइक में कोई कंजूसी नहीं करना है दोस्तों। शेयर भी करना अपने मित्रों तक। रोज नौ बजे क्लास होती है दोस्तों, फटाफट प्रश्नों का अध्ययन करने के लिए। और सेल्फ स्टडी क्लासेस ऐप को जरूर डाउनलोड कर ले आज ही। बोले सर क्यों कर लें? आपके लिए ट्वेंटी ट्वेंटी टेस्ट सीरीज तो बिल्कुल मुफ्त में कराई जाती है, सप्ताह में दो दिन होती है। कौन कौन से? रविवार और गुरुवार को होती है ऐप पर, है ना। उसके बाद एडमिशन अगर आपको लेना तो एडमिशन लेकर आप बहुत अच्छे से पढ़ सकते हो। एक महीना में भी दोस्तों आप बहुत अच्छा अध्ययन कर सकते हो। निचोड़ क्लासें चल रही हैं, हिंदी साहित्य में इंपॉर्टेंट क्या है, भक्ति काल में इंपॉर्टेंट क्या है, आदि काल में क्या है, वो क्लासें लाइव क्लासें आपकी चल रही हैं, तो उनमें आप एडमिशन ले सकते हैं, है ना। और भारतेंदुकालीन किस उपन्यास से आधुनिकता की शुरुआत मानी जाती है, तो वो मानी जाती है परीक्षा गुरु। और परीक्षा गुरु का रचना काल क्या है? बोले सर अठारह सौ बयासी लगा दो। परीक्षा गुरु के रचनाकार कौन है? बोले सर श्रीनिवास दास लगा दो, श्रीनिवास दास। और ये आपको पता है कि अंग्रेजी के ढंग का हिंदी का प्रथम मौलिक दोस्तों उपन्यास माना जाता है, तो कौन सा माना जाता है? परीक्षा गुरु, हिंदी का प्रथम मौलिक उपन्यास। वेरी गुड। अगला क्वेश्चन, मादा कैक्टस नाटक किसने लिखा? दो सौ अड़तालीस का आंसर आपको बताना है, चयन करना है। लोग दोस्तों शेयर जरूर करते रहें। मादा कैक्टस नाटक किसने लिखा है बताइए? रांगे राघव, लक्ष्मी नारायण लाल, हरिकृष्ण प्रेमी या फिर जयशंकर प्रसाद। इसका आंसर आपको बताना है। लाइक करना है दोस्तों और जुड़े रहना अपने मित्रों तक जोड़िए सेल्फ स्टडी क्लासेस से, हिंदी साहित्य के लिए बम्पर प्लेटफॉर्म है ना। तो ये नौ बजे रोज क्लास होती है आपकी दोस्तों। और मादा कैक्टस नाटक किसने लिखा ये अगर आपसे पूछा गया तो बहुत बढ़िया आंसर आ गया सभी लोगों को, लक्ष्मी नारायण लाल, यानी कि टू नंबर आपका बिल्कुल सही है, बी नंबर आपका बिल्कुल सही है। वेरी गुड आंसर। सती चंद्रबली और अमर सिंह राठौर है ना, राठौर नाटकों की रचना किसने की दोस्तों? चंद्रावली इन और अमर सिंह राठौर नाटकों की रचना किसने की? राजश्री, विशाख, है ना। एक क्वेश्चन थोड़ा सा मिस्टेक हो गया, यहां पर आते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं। इसको देखो, भारतेंदु जी ने किस नाटक में स्वयं अभिनय किया था, इसका आंसर आपको बताना है। भारतेंदु जी ने, भारतेंदु जी ने किस नाटक में स्वयं अभिनय किया था? जानकी मंगल में, है ना, बरबे रामायण या फिर अंधेर नगरी। बताइए प्रश्न क्रमांक 250, भारतेंदु जी ने किस नाटक में स्वयं अभिनय किया था? तो कौन सा नाटक है वो? आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। बोले सर दोनों ही एक से उत्तर हैं, तो आप एक लगा दो, जानकी मंगल में भारतेंदु दोस्तों इसके रचनाकार बताना है, जल्दी से बताइए। जानकी मंगल, इसमें भारतेंदु जी ने अभिनय किया और इसमें इन्होंने लक्ष्मण की भूमिका निभाई थी। काय की? लक्ष्मण की भूमिका निभाई थी दोस्तों, ठीक है। इसके रचनाकार आपको कमेंट में लिखना है, जानकी मंगल। एक जानकी मंगल दोस्तों खंड काव्य भी है। किसका खंड काव्य है? तुलसीदास का। तुलसीदास चंदन घिसे तिलक देत रघुवीर, है ना। तो तुलसीदास का दोस्तों एक खंड काव्य जानकी मंगल और पार्वती मंगल। लेकिन दोस्तों एक नाटक भी है, किसका नाटक है देखते हैं। सबसे पहले कौन इसका उत्तर बताता है। अगला क्वेश्चन है, लघु मानव के बहाने हिंदी कविता पर एक बहस के लेखक कौन माने जाते हैं? बताइए, लघु मानव के बहाने हिंदी कविता पर एक बहस के लेखक कौन माने जाते हैं? नंददुलारे वाजपेयी, विजय देव नारायण शाही, रामविलास शर्मा या फिर हजारी प्रसाद द्विवेदी। बताए, बहुत बढ़िया आंसर। आपको पता है जानकी मंगल के नाटक शीतला प्रसाद त्रिपाठी माने जाते हैं, शीतला प्रसाद त्रिपाठी माने जाते हैं। लघु मानव के बहाने हिंदी कविता पर एक बहस के जो लेखक हैं वो लेखक कौन है? उत्तर जाएगा विजय देव नारायण शाही, यानी कि आपका टू नंबर जो है वो बिल्कुल सही हो जाएगा। लघु मानव के बहाने हिंदी कविता पर एक बहस के लेखक हैं विजय देव नारायण शाही। टू आपका बिल्कुल सही है, बी नंबर आपका सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी का कौन सा निबंध संकलन इनमें से है? है बताना है कौन सा आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी का है, बताइए। हजारी प्रसाद द्विवेदी के बारे में हम हमेशा पढ़ते हैं। बोले सर 1907 में इनका जन्म है ना। हिंदी साहित्य का आदिकाल, हिंदी साहित्य की भूमिका, हिंदी साहित्य का उद्भव और विकास, ये इन्होंने ग्रंथ ऐतिहासिक ग्रंथ लिखे हैं। और हजारी प्रसाद द्विवेदी का कौन सा निबंध है ये आपको चयन करना है। दो सौ बावन का आंसर देखते हैं कौन कौन सही बता रहा है, संयम बरतते हुए उत्तर लगा रहा है, है ना। और आपका सही उत्तर कौन सा होता है, है ना। सभी लोगों ने लगभग आंसर सही बताया कि सर इनका निबंध अशोक के फूल भी है, इनका निबंध कुटज भी है, इनका निबंध कल्पलता भी है। और उत्तर चला जाएगा दोस्तों, दोस्तों क्या हो जाएगा उपर्युक्त सभी। बोले सर अशोक में फूल होते हजारों, तो हजारी प्रसाद द्विवेदी। कुटज, बोले सर हजारों बार कुटे, स्कूल में हजारों बार कुटे की नहीं कुटे, तो कुटज भी इनका है। कल्पलता भी, कल्प में लताएं होती हजारों की नहीं होती, होती हैं। बहुत बढ़िया। अगला क्वेश्चन, हिंदी निबंध का उत्कर्ष काल है, तो कौन सा काल है? उत्कर्ष काल, हिंदी निबंध का उत्कर्ष काल कौन सा माना जाता है? भारतेंदु युग, द्विवेदी युग, शुक्ल युग या फिर शुक्लोत्तर युग? आंसर बताना है। हिंदी निबंध का उत्कर्ष काल माना जाता है दोस्तों। बताइए, प्रश्न अच्छा है, वीडियो को सभी लोग लाइक करेंगे, शेयर कर देना मित्रों को। Self study classes app download कर लें, अभी आपके लिए ऑफर है। कोर्स को आप मात्र दस सौ निन्यानवे में दोस्तों इसमें एडमिशन ले सकते हैं, है ना। इसमें आपको टॉपिक वाइज टेस्ट मिलेंगे, इसमें दोस्तों आपके लिए ट्रिकी वीडियो, इसमें निचोड़ क्लासें यानी कि क्या इंपॉर्टेंट है साहित्य में वो मिलेगा, इसमें आपके लिए लाइव क्लासें मिलेंगी, ठीक है। इसमें दोस्तों आपके लिए डाउट्स क्लियर वाले वीडियो भी मिलेंगे, बहुत सारी चीजें मिलने वाली हैं। और यहां पर सीधा उत्तर है शुक्ल युग। हिंदी निबंध का उत्कर्ष काल था शुक्ल युग, यानी कि सी नंबर आपका, सी नंबर बिल्कुल सही है। वेरी गुड। धर्म नैतिकता और विज्ञान के लेखक कौन है? धर्म नैतिकता और विज्ञान के लेखक कौन है? प्रेमचंद, रामधारी सिंह दिनकर या फिर जयशंकर प्रसाद, ये भी आपको बताना है। सभी लोग वीडियो को लाइक जरूर करेंगे। धर्म नैतिकता और विज्ञान के लेखक कौन माने जाते हैं दोस्तों? धर्म नैतिकता और विज्ञान, एक अच्छा दोस्तों यहां पर पूछा गया है आपका कि ये लेखक, इसके लेखक कौन है, और बहुत सारे लोगों ने बिल्कुल सही आंसर बताया है कि सर धर्म नैतिकता और विज्ञान, विज्ञान के जो लेखक हैं वो कौन है? दिनकर जी। कौन है? वेरी गुड, दिनकर जी आपका राइट आंसर। जन्म कब हुआ? 1908 में। बोले सर हुंकार इनकी रचना है, बोले सर इनकी रश्मि रथी रचना है, बोले सर इनकी परशुराम की प्रतीक्षा भी रचना है। किसकी? दिनकर की। और स्पेशल क्या है बोले सर? तो बोले उर्वशी, उर्वशी है, उर्वशी है ना। और उर्वशी के लिए क्या मिला था? इन्हें ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला था। कब मिला था? 1972 में मिला था दोस्तों, 1972 में। नेक्स्ट है, समाज से उपेक्षित भंगियों की जीवन गाथा खाली स्थान उपन्यास में वर्णित है। बहुत अच्छा क्वेश्चन है। समाज से उपेक्षित भंगियों की जीवन गाथा किस उपन्यास में दोस्तों वर्णित है? जुलूस में, नाचो बहुत गोपाल, मेला आंचल या फिर परती परिकथा। किस में है समाज से उपेक्षित भंगियों की जीवन गाथा किस उपन्यास में है? और ऐसे कितने साथी हैं जिन्होंने self study classes app download नहीं किया, और ऐसे कितने साथी हैं जिन्होंने सेल्फ स्टडी क्लासेस के बारे में ऐप पर जाकर के कुछ कमेंट नहीं किया कि किस प्रकार का ये आपको लगा, है ना, वो आप जरूर बताएं दोस्तों। ऐप में जाइए, वहां पर आप बता सकते हैं कि सर हमें बहुत अच्छा आपका ऐप लगा, है ना। इसी प्रकार से सभी का अध्ययन करवाते रहें तो एक दोस्तों आप दे सकते हैं, है ना। तो समाज से उपेक्षित भंगियों का ये नाचो बहुत गोपाल, नाचो बहुत गोपाल, और 2 नंबर आपका बिल्कुल सही है, बी नंबर आपका सही हो जाएगा दोस्तों। हिंदी का पहला आंचलिक उपन्यास कौन सा है?
जल्दी से बताएं, बताना है आपको हिंदी, सभी लोग बताएं हिंदी का पहला, हिंदी का पहला बताना है, हिंदी का पहला, पहला आंचलिक उपन्यास कौन सा है? निबंध का उत्कर्ष काल पूछा गया, उत्कर्ष काल पूछा गया, ना कि प्रारंभ काल। उत्कर्ष का अर्थ समझते हैं। हिंदी का पहला आंचलिक उपन्यास आपको बताना है। आधा गांव, नाचो बहुत गोपाल, मेला आंचल या फिर परती परी कथा। हिंदी का पहला आंचलिक उपन्यास आपको बताना है। सभी लोग बताएंगे उत्तर क्या हो जाएगा। हिंदी का पहला आंचलिक उपन्यास किससे माना जाता है? और आंसर चला जाता है, आंसर होता है मैला आंचल, यानी कि तीन नंबर आपका बिल्कुल सही है, सी नंबर आपका सही हो जाता है। वेरी गुड। अगला क्वेश्चन, लालटीन की छत के रचनाकार कौन है? लालटीन की छत के रचनाकार कौन है? मन्नू भंडारी हैं, कृष्णा सोबती, ममता कालिया या फिर निर्मल वर्मा। निर्मल वर्मा आपको बताना है, सभी लोग बताएंगे। लालटीन की छत किसकी रचना है? मन्नू भंडारी, कृष्णा सोबती, कृष्णा सोबती, ममता कालिया या फिर निर्मल वर्मा। और अपन ने कई बार पढ़ा कि सर लालटीन की छत के नीचे, लालटीन की छत के नीचे बड़ा निर्मल निर्मल लगता है। आपको धूप में खड़ा कर दिया जाए और आप लालटीन की छत के नीचे खड़े होंगे तो धूप में आपको बड़ा कष्ट होगा, और लालटीन की छत के नीचे आओगे तो बड़ा निर्मल निर्मल लगेगा। तो इसके भी कौन होंगे? निर्मल वर्मा, यानी कि चार नंबर आपका बिल्कुल सही है, चार नंबर आपका राइट आंसर हो जाता है निर्मल वर्मा। कौन सा दोस्तों सहयोगी उपन्यास है? बहुत बढ़िया। कौन सा सहयोगी उपन्यास माना जाता है? सहयोगी उपन्यास आपको बताना है। महाभोज है, उखड़े हुए लोग है, एक इंच मुस्कान या फिर आपका, यानी कि सहयोगी मतलब संयुक्त रूप से लिखा गया, संयुक्त रूप से लिखा गया जो उपन्यास है वो कौन है? सभी लोग बताएं सहयोगी उपन्यास कौन सा है? आपका उत्तर बताना है और उत्तर चला जाता है। बोले सर सहयोगी उपन्यास अगर आपसे पूछा जाता है तो आपका उत्तर होता है कौन सा? एक इंच मुस्कान, एक इंच मुस्कान, सी नंबर आपका सही है, है ना। राजेंद्र यादव, राजेंद्र यादव और मन्नू भंडारी ने दोस्तों ये संयुक्त रूप से लिखा था। कौन सा? एक इंच मुस्कान। राजेंद्र यादव की पत्नी थी मन्नू भंडारी, उन्होंने महाभोज दोस्तों लिखा था। आपका बंटी भी मन्नू भंडारी ने, लेकिन एक इंच मुस्कान की रचना दोस्तों आपको पता है मन्नू भंडारी और राजेंद्र यादव ने संयुक्त रूप से की थी, यानी कि दोस्तों सहयोगी रूप से की थी, है ना। अरविंद दर्शन से प्रभावित थे कौन थे दोस्तों? अरविंद दर्शन से कौन प्रभावित थे? सूर्यकांत त्रिपाठी निराला, जयशंकर प्रसाद, सुमित्रानंदन पंत या फिर महादेवी वर्मा। अरविंद दर्शन से कौन प्रभावित थे? आपको उत्तर बताना है। अरविंद दर्शन से कौन प्रभावित थे बताइए, उत्तर आपको बताना है। अच्छा क्वेश्चन है दोस्तों, और लाइक जरूर करना है आप लोगों को, है ना। और सभी को पता है, बोले सर अरविंद दर्शन से प्रभावित थे सुमित्रा नंदन पंत, इनकी रचनाएं थी स्वर्ण किरण, स्वर्ण किरण और स्वर्ण धूली, स्वर्ण धूली जो कि दोस्तों कैसे प्रभावित थी, अरविंद दर्शन से प्रभावित थी। सभी को धन्यवाद। सभी लोग वीडियो को लाइक जरूर करेंगे, शेयर कर देना अपने मित्रों तक। ये 2020 टेस्ट सीरीज होती है दोस्तों, है ना। कल रविवार यानी कि रविवार को भी होगी, गुरुवार को भी होती है, गुरुवार और रविवार दो दिन 2020 टेस्ट सीरीज होती है, बिल्कुल फ्री होती है। आप जुड़ सकते हैं सेल्फ स्टडी क्लासेस ऐप से। और दोस्तों अभी निचोड़ क्लासें चल रही हैं जिनमें आप एडमिशन ले सकते हैं, है ना। आपको पता होगा कि सर निचोड़ मतलब क्या, निचोड़ मतलब ये कि हिंदी साहित्य TGT PGT के लिए स्पेशल क्या है। स्पेशल यानी कि दोस्तों आदिकाल में स्पेशल क्या पूछा जाता है, भक्ति काल में क्या पूछा जाता है, रीति काल, आधुनिक काल में क्या क्या पूछे जाते हैं, यानी कि इनमें से इंपॉर्टेंट क्या है वो दोस्तों आपके लिए <clears throat> इस क्लास में बताया जाता है। ये क्लास रोज ढाई बजे चलती है, उनके लिए चलती है जिन्होंने एडमिशन लिया है, उनके लिए ढाई बजे क्लास चलती है रोज को दोस्त, है ना। और आपको पता है चतुर्थ बैच स्टार्ट हो चुका है। एक क्लास चतुर्थ बैच की शाम को साढ़े छह बजे चलती है और एक क्लास चलती है शाम को पांच बजे। इसमें एडमिशन लेकर के आप अध्ययन कर सकते हैं, यानी कि जिन्होंने एडमिशन लिया उनके लिए तीन क्लासें लाइव चलती हैं और रिकॉर्डेड कोर्स पूरा मिलता है। एक तो ढाई बजे, पांच बजे, साढ़े छह बजे, इन क्लासों को आप अटेंड करके वीडियो को दोस्तों अपना अध्ययन बहुत अच्छे से कर सकते हैं, है ना। कुमारी हेमा, सोनी सोनी, आकाश जी, वेरी गुड, विभा देवी, हेमानी, गीतिका जी, है ना, कालिंदी जी, बीनू, विजय लक्ष्मी, रोली जी, विमलेश, गीतिका, प्रिया जी, विनय जी, सुमन जी, सरिता, हर्षिता, अनूप राजपूत जी, रेसू जी, यश जी, मनीषा, अभिलाषा, शैलजा, गीतिका जी, है ना, शिवांश जी, मोहित जी, विश्वास मलिक जी, बहुत बढ़िया, सरिता पांडे जी, सुषमा जी, हरिनारायण निधि जी, रजनी जी, नामबर जी, वेरी गुड, गीतिका जी, प्रिया जी, अभिलाषा जी, राममूरत जी, रीता, ओम देव जी, तनु जी, ठीक है, और लवकुश जी, विजय लक्ष्मी, वेरी गुड, सभी साथी को धन्यवाद। पूजा रानी जी, प्रमिला जी और दोस्तों गीतिका, आयुष, जया जी। और दोस्तों प्ले स्टोर में जाकर के सेल्फ स्टडी क्लासेस ऐप को रेटिंग जरूर देना है। आप एक रिव्यू, है ना, एक प्रेरणा के रूप में एक रिव्यू दे सकते हैं कि सर हमें बहुत अच्छा लगा आपका प्रयास, अजय कुशवाहा जी, है ना, कुबेर मनीषा जी, क्योंकि हम भी आपकी सफलता के लिए सहयोगी बनना चाहते हैं दोस्तों, कि जब आप सफल हों और एक अच्छे टीचर बने तो हम भी आपके सहयोगी, आप भी याद करें कि सर ने कुछ तो सहयोग किया था, वही सहयोगी बनना चाहते हैं हम भी, और निरंतर आपके लिए प्रयास करते रहते हैं, है ना। गीतिका, पूजा, सुनील जी, कुबेर, गजल जी, सोनू, दिव्या जी, आयुष जी, बबीता, नीतू जी, श्वेता जी, सुषमा, राममूरत जी, वेरी गुड, पूजा जी, है ना, हेमलता, कंचन सिंह जी, संगीता जी, मनीषा गिल जी, सभी साथी इसी प्रकार से अध्ययन में लगे रहे। दीपा जी, जानवी सिंह जी, है ना, और दोस्तों लवली ठाकुर जी, रचना जी, सुनील पांडे जी, है ना, तनु जी, अरुण जी, अरुण जी ठाकुर, रचना, कार्तिक सिंह जी, कुबेर, पूनम जी, रोहित कुमार जी, बाल मुकुंद भारती जी, है ना, और दोस्तों अथर्व जी, प्रवीण ओझा जी, सुनील पांडे जी, तारण तरण गेमिंग जी, मनीषा गिल जी, सोनू जी, सभी साथियों को धन्यवाद। वीडियो को लाइक शेयर करते रहें और दोस्तों इसी प्रकार से अध्ययन करते रहें, है ना, और बने रहें। आज के इस वीडियो के लिए बस इतना ही साथियों, जय हिंद।